हेलो दोस्तों, cricketwithhardik की एक और नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको चार ऐसी ड्रिल्स के बारे में बताऊंगा जिससे आप घर पर या ग्राउंड पर प्रैक्टिस करके अपनी ड्राइव को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हो। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और आप मुझे instagram पर भी फॉलो कर लो, वहाँ भी मैं ऐसी ड्रिल वीडियोस डालता रहता हूँ। और चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहले ड्रिल की। पहले ड्रिल का जो नाम है वो है single hand shadow drill. Single hand shadow drill में आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले अपने batting स्टांस में आना है, batting पोजीशन में आना है। उसके बाद आपको अपने बॉटम हैंड को पीछे ले जाना है और सिर्फ अपर हैंड से आपको ड्राइव खेलना है। जब आप ड्राइव खेल रहे होगे, ड्राइव की प्रैक्टिस कर रहे होगे, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप ड्राइव लगाओगे तो आपका जो बैलेंस है वो फ्रंट फुट पे आए पूरा। आप दोबारा देखिए मेरा, जैसे मैं ड्राइव खेल रहा हूँ, मैं अपना बैलेंस पूरा फ्रंट फुट पे शिफ्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपका जो ड्राइव खेलने का जो बैलेंस जो प्रॉपर बनेगा, पॉस्चर बनेगा, वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा। और ये ड्रिल आपको काफ़ी ज़्यादा बैलेंस मेंटेन करने में हेल्प करती है। तो इस ड्रिल को आप ज़रूर करिए, जितना ज़्यादा करेंगे उतना आप अच्छा अपनी ड्राइव में खुद इंप्रूवमेंट देखेंगे। और ऐसे ही आपको डेली इस ड्रिल को प्रैक्टिस करना है। जितनी ज़्यादा आप इस ड्रिल को प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा ही आपको आप अपनी ड्राइव में इंप्रूवमेंट देखोगे। तो दोस्तों, अब आते हैं सीधा सेकंड ड्रिल की तरफ। सेकंड ड्रिल का जो नाम है वो है shadow drill, double hand shadow drill. इस डबल हैंड शैडो ड्रिल में आप लोगों को सेम ड्रिल को फॉलो करना है जो हमने फर्स्ट ड्रिल में किया था। बस हमने फर्स्ट ड्रिल में सिंगल हैंड से अपर हैंड से किया था। सेकंड ड्रिल में हमें दोनों हाथों का यूज़ करके इस ड्रिल को खेलना है, इस ड्रिल की शैडो प्रैक्टिस करनी है। इसमें भी आप नोटिस करोगे, आप सबसे पहले आप क्या करोगे, अपना batting स्टांस लोगे, उसके बाद आप अपना वेट शिफ्ट करोगे फ्रंट फुट पे और ड्राइव को खेलोगे। तो जब आप इस चीज़ में ध्यान रखोगे, इस ड्रिल में आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जब आप ड्राइव खेल रहे होगे तो आपका जो हेड पोजीशन है वो बिल्कुल स्टिल होना चाहिए। और सेकेंडली आपका हेड जो है वो बिल्कुल, जब आप ड्राइव खेल रहे हो तो आपके बॉल के ऊपर होना चाहिए। तो अगर आप इस चीज़ को मेंटेन करते हो तो आप अपना बहुत अच्छा ड्राइव का जो है बैलेंस मेंटेन कर लोगे। और ड्राइव में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ही आपको खेलते हुए आपका हेड पोजीशन होता है कि आपका हेड बिल्कुल स्टिल होना चाहिए। तो ये वाली ड्रिल आपको हेड स्टिल करने में और बैलेंस मेंटेन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। अब आते हैं दोस्तों थर्ड ड्रिल के ऊपर। थर्ड ड्रिल जो है इसका वैसे तो नाम होता है कॉर्न ड्रिल, बट मैं इधर कॉर्न को यूज़ नहीं कर रहा हूँ, मैं इसको इधर अपना एक खाली वाटर बॉटल को यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि हर पर्सन के घर पे कॉर्न हो ये पॉसिबल नहीं है। तो अगर आपके घर पे कॉर्न नहीं है तो उसके बिना भी आप कैसे कर सकते हो, उसके लिए मैंने आपको एक ही ऑप्शन दिया है कि आप खाली बॉटल को यूज़ कर सकते हो। इस ड्रिल में आपको क्या करना है, आपको एक खाली बॉटल को लेना है और आपने एक टेनिस बॉल को लेना है। टेनिस बॉल को आपने खाली बॉटल के ऊपर रखना है। उसके बाद आपको अपना batting पोजीशन लेना है। जब आप batting पोजीशन लोगे उसके बाद आपको ड्रिल, ड्रिल करनी है, आपको बेसिकली पूरा ड्राइव खेलना है। जब आप ड्राइव खेलोगे तो आपको वही नॉर्मली आपको जितनी भी ड्राइव आप खेलोगे आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको ड्राइव खेलते समय आपका जो बैलेंस है वो फ्रंट फुट पे लाना है और आपका जो हेड, हेड है बिल्कुल बॉल के ऊपर होना चाहिए जब आप ड्राइव खेल रहे हो। तो इस ड्राइव, इस ड्रिल से भी आपका काफ़ी ज़्यादा ड्राइव इंप्रूव हो जाएगा और इसको भी आप घर पे आराम से कर सकते हो। और अब आते हैं सीधा फोर्थ ड्रिल के ऊपर।
तो फोर्थ ड्रिल का कोई वैसे नाम नहीं है, बट ये ड्रिल काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव ड्रिल है, क्योंकि ये आपको प्रॉपर ड्राइव खेलने का, प्रॉपर हेड पोजीशन मेंटेन करने का और प्रॉपर सब वेट शिफ्ट वगैरह का सब कुछ इक्वल बैलेंस एक ही साथ देती है। इस ड्रिल में आपको क्या करना है, इस ड्रिल में आपको टेनिस बॉल को लेना है और आपको अपने हेड और अपने शोल्डर के बीच में बॉल को इसी तरह दबा लेना जैसे मैंने दबाया है। उसके बाद आपको अपना बैटिंग पोजीशन लेना है। बैटिंग पोजीशन लेने के बाद आप बॉल को छोड़ेंगे और उसके बाद आप ड्राइव करेंगे। अब क्योंकि आप बैटिंग पोजीशन के बाद जब आप देखेंगे बॉल को छोड़ रहे हैं तो बॉल वहीं गिर रहा है जहां पर आपका हेड है, तो इसलिए इससे आपका हेड पोजीशन और उसके बाद जब आप ड्राइव खेल रहे हैं तो आपका जो बैलेंस आप नोटिस करोगे, बैलेंस आपका पूरा का पूरा फ्रंट फुट पर ट्रांसफर हो रहा है। तो इससे आपका बैलेंस भी, इससे हेड पोजीशन और इससे बैलेंस आपका दोनों काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होगा। और ये ड्रिल अब तक की सबसे बेस्ट ड्रिल मानी जाती है अगर आपको ड्राइव इंप्रूव करनी है तो। तो इस ड्रिल को आप ज़रूर प्रैक्टिस करिए और ऐसी ही इन चारों ड्रिल्स को आप घर पे प्रैक्टिस करके अपनी ड्राइव को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर सकते हो। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताओ कि आपको कौन सी ड्रिल सबसे ज़्यादा अच्छी लगी और मुझे कमेंट करके ये भी बताओ कि आपका फेवरेट बैट्समैन कौन है जिसकी ड्राइव सबसे ज़्यादा बेस्ट होती है। और ऐसी ही डेली वीडियोस के लिए, cricket वीडियोस के लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो और मुझे इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो फॉलो करो। इंस्टाग्राम पे भी मैं बहुत सारी वीडियोस डालता रहता हूँ ड्रिल्स की, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, have a nice day, bye.